स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो CameraTuesday में। आज हम लोग बात करेंगे Sony ZV-E1 के बारे में। तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए ये क्या है। ये है low cost full frame vlogging camera, यानी कि सोनी ये लाइनअप यानी ZV लाइनअप जो है व्लॉगर्स के लिए बना रहा है। ये Photography camera नहीं है, ये शुद्ध वीडियो camera है जो थोड़ा मोड़ा ये कर सकता है, Photography कर सकता है, ये इनका है। और इसका मेन सेलिंग पॉइंट है कि ये Full Frame दे रहे हैं, कम ये APS-C नहीं दे रहे, Full Frame दे रहे हैं शुद्ध। और इसका सबसे यूनिक सेलिंग पॉइंट है कि ये four K sixty F P S uncropped दे रहे हैं। Four K sixty F P S uncropped आपको एक ही दो camera में मिलता है, वो मेजॉरिटी ऑफ कैनन में मिलता है। सोनी में जैसे अगर आप इससे महंगा ही अगर आप ले लेते हैं ए सेवन एस, ये ए सेवन मार्क फोर ले लेते हैं तो उसमें भी आपको क्रॉप मिलता है। तो इसका यही बात है। आ, क्या है, सोनी में कोई है जो फोर के सिक्सटी देता है, लेकिन वो ए एस थ्री है, वो बहुत महंगा camera है। तो यहाँ पे यही दे रहे हैं कि फोर के दे रहे हैं, सिक्सटी दे रहे हैं, Full Frame दे रहे हैं और लिमिट भी नहीं है। यानी और ये आजकल इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जस्ट इन केस कि बहुत सारे camera में थर्टी मिनट का लिमिट होता था, क्योंकि एक लॉ था, वो लॉ हट गया, उसके बाद अब सारे camera में वो लिमिट हट गया है। तो इसमें कर क्या रहे हैं, इसमें दे रहे हैं आपको ट्वेल्व मेगा पिक्सल, यानी कि बहुत हाई रेजोल्यूशन नहीं है। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये वीडियो camera पहले है जो Photography थोड़ा मोड़ा कर सकता है। और ये four two two ten bit video दे रहा है, यानी कि ये वीडियो बिट रेट और कलर डेप्थ इतना है कि आम सिचुएशन में सब लोगों का काम हो जाएगा, अच्छा खासा कलर ग्रेडिंग भी हो जाएगा और काफ़ी अच्छा सीजी इंटीग्रेशन भी अगर आप करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। फोर टू टू और टेन बिट में इतना डेप्थ है कि 99% काम लोगों का हंसी खुशी हो जाएगा। तो इसमें हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि इन्होंने ए सेवन एस थ्री का सेंसर उठाया और उसमें ए सेवन आर फाइव का प्रोसेसर डाल दिया। तो मतलब समझिए दो टॉप एंड को लेके जोड़ के शादी करा दी है और उसे एक सस्ते चैसी में डाल के रखा दिए। और यहाँ पे ये लोग कंपनी क्लेम कर रही है, यानी सोनी क्लेम कर रहा है कि four K one twenty F P S, वो मतलब दस परसेंट क्रॉप के साथ वो आ जाएगा जून ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में। और कुछ कुछ देश में इसका दाम लगेगा। मैंने इनका लिस्ट चेक किया है, इंडिया में दाम नहीं लगेगा। यानी कि अगर आप ये खरीदते हैं और ये कंपनी इसे रिलीज़ करती है तो इंडिया में, मतलब सोनी के वेबसाइट के हिसाब से इंडिया में आपको फ्री का बस एक फर्मवेयर अपडेट करना पड़ेगा। और इसका दाम टारगेट किया जा रहा है टू थाउजेंड टू हंड्रेड डॉलर्स, यानी कि लगभग वन पॉइंट एट लाख। और इसको अगर मैं कन्वर्ट करता हूँ, अभी ये दाम एक्यूरेट नहीं है क्योंकि जिस टाइम मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस टाइम सोनी की वेबसाइट में अवेलेबल सून दिखा रहा है, दाम नहीं दिखा रहा है, तो मैं गारंटी नहीं दे सकता हूँ। अगर आप ये वीडियो भविष्य में देख रहे हैं और दाम अवेलेबल हो गया है सोनी की वेबसाइट में, प्लीज़ डेट और दाम लिख दें नीचे। तो इसका दाम को अगर अंदाज़ा देखना चाहते हैं तो समझिए आर एट, कैनन आर एट के आसपास का ही आएगा। तो यही वो कर रहे हैं। और वन सिंगल कार्ड स्लॉट है, यू एस बी सी है, आपका माइक है, हेडफोन है और ये काफ़ी अच्छा व्लॉगिंग माइक दिया हुआ है Full Frame के साथ।
तो अब बात करते हैं क्या, मैंने आपको बताया ए सेवन एस थ्री का इसमें ये है सारा चीज़ है, मतलब सेंसर है, और उसके ऊपर आर ये आर फाइव का जो अपग्रेडेड ए आई प्रोसेसर है, यानी कि ये Sony A I processing unit, इनका ये जो एक्स, बायोनिक्स जेड, ये बायोनिक्स एक्स आर जो प्रोसेसर है, एक प्रोसेसर उतना काम नहीं कर पा रहा था तो दो जोड़ दिया, तो दो क्रो प्रोसेसर मेन काम करते हैं। और फिर इसके बाद है कि इनको और इन्हेंस करने के लिए ए आई का अलग से प्रोसेसर दिया गया है। तो बात है कि सोनी अब उस जगह पे है जहाँ पे ऑलमोस्ट हो गया सोनी से, जितना चीज़ सोनी को करना था वो उन्होंने कर दिया और अब कुछ नया बचा नहीं है। तो वो ए आई प्रोसेसर डाले थे कि थोड़ा और भरोसेमंद कर सकें। अभी ये समझ लीजिए नाइन्टी परसेंटाइल में आपको कोई टेंशन नहीं होता। आज के टाइम में आप कोई नया camera लेते हैं, जब तक वो पैनासोनिक, फूजी या नाइकॉन का नहीं हो, कैनन और सोनी के केस में वो कभी डाउट नहीं होगा कि वो वीडियो में ठीक से काम करता है कि नहीं। 95 परसेंटाइल में सोनी आ जाता है, वो सोनी 95 को 98 पे ले जाना चाहता है, तो उसी के लिए एआई प्रोसेसिंग यूनिट डाला है। और ये यूनिट पूरा ह्यूमन बॉडी को एनालिसिस करता है, सिर्फ आंख के पीछे नहीं भागता, पूरा बॉडी को एनालाइज करता है, स्ट्रक्चर बनाता है, स्केलेटन बनाता है, और उसके हिसाब से ये फ्रेम को गेस करने लगता है। यानी कि किसी कारण से आपका फेस पे ये लॉक नहीं कर पा रहा है, आप सिर घुमा रहे हैं तो ये आपका फ्रेम पे फोकस करेगा कि भैया ये फ्रेम है ना, फ्रेम तो मैजिकली कहीं इधर उधर नहीं हो जाएगा, तो वो फ्रेम से अपना फोकस स्टेबल रख पाता है। तो वही समझिए। और इनका कोर फोकस, ये पूरी camera को बनाने का कोर फोकस है कि ईज़ ऑफ यूज़, यानी कि आसानी से आप इस्तेमाल कर सकें। जैसे आप ये देख सकते हैं कि टच स्क्रीन जो है, मतलब पता नहीं सोनी में क्या फूका हुआ है कि टच स्क्रीन है और ये ऐसा ऐसा चीज़ रिलीज़ करते हैं जो नाइनटीन नाइन्टीज़ में पहले आता था। मतलब कि अच्छा आप टच से स्लाइड कर सकते, पहले नहीं होता था, पहले आप चेंज ही नहीं कर सकते थे। उनको मतलब टच स्क्रीन दिया है, उनको लगा, मतलब ए सेवन मार्क फोर में लगा कि अच्छा टच स्क्रीन से कुछ हो सकता है। <laughs> ये बहुत शर्मनाक बात है कि इतने महंगे महंगे कैमरे इतना गया गुजरा यूज़र इंटरफेस देते हैं, और ये इनके लिए बड़ी बात है कि अब आप स्वाइप कर सकते हो। It's like आदम जमाने के नोकिया के स्मार्टफोन में आता था ये सब फंक्शन, मतलब देते ही नहीं है, मतलब इनको पता ही नहीं कि अच्छा टच स्क्रीन से कुछ हो सकता है। तो ये कोशिश कर रहे हैं कि स्टार्टर लोग हैं, क्योंकि अब बहुत सारे लोग हैं जो स्मार्टफोन से ही सारा चीज़ करते हैं, वो अब अगर camera में कूदेंगे वो camera फेंक देंगे, क्योंकि camera हंड्रेड परसेंट यूजलेस होता है यूज़र इंटरफेस में। तो वहीं पे कंपनी फोकस करेगी नहीं हमारा नाइन्टी परसेंट यूजलेस हो, हंड्रेड परसेंट यूजलेस नहीं, नाइन्टी परसेंट यूजलेस रहता है। तो टच स्क्रीन दे रहे हैं तो नीचे से आप ये कर सकते, ये सब पहले हो जाना चाहिए था, मतलब हो जाना चाहिए था, दो हज़ार दस से हो जाना चाहिए था, नहीं कर रहे थे, अब कर रहे हैं। और इसका ऑटो फोकस, चूंकि ये ए आई सब प्रोसेसिंग यूनिट है, बहुत स्टिकी है, यानी कि कितनी चांसेस होंगे कि ये मिस करेगा, लगभग शुद्ध जीरो, शुद्ध जीरो, यानी कि आप आंख मूंद करके भरोसा कर सकते हैं, इंक्लूडिंग लो लाइट। ये भी समझना बहुत ज़रूरी है। कैनन और नाइकॉन में आ, मतलब नाइकॉन का है ही नहीं ढंग से ऑटो फोकस वीडियो में, और कैनन और सोनी में कंपेयर करते हैं तो कैनन का बहुत अच्छा है और सोनी का उससे ज़्यादा भरोसेमंद है, यानी उतना ही अच्छा है जितना कैनन है, लेकिन बहुत ज़्यादा भरोसेमंद है। और लो लाइट पे ये असर आपको तुरंत दिखेगा कि लो लाइट में कैनन मिस करने लगता है, चिपकता नहीं है, और सोनी बोलता भाई हम संभाल लेंगे, क्योंकि सोनी मतलब समझिए आठ साल पहले कूदा था फेस डिटेक्शन सेंसर को डायरेक्टली ये इमेज सेंसर में इम्बेड करने का, तो उनके पास काफ़ी लंबा एक्सपीरियंस है और ये सबसे और बढ़ा दे रहे हैं।
तो बेटर टाइम लैप्स फंक्शन भी दे रहे हैं क्योंकि काफ़ी सारे व्लॉगर्स बनाते हैं उसको। टच स्क्रीन यूज़र इंटरफेस में काफ़ी मेहनत किया गया है और मल्टी इंटरफेस शू दे रहे हैं, यानी कि जो ये हॉट शू है ये मल्टी इंटरफेस है, यानी कि मल्टी इंटरफेस का फ़ायदा होता है कि आप सोनी के बहुत सारे एक्सेसरीज इसमें पोत सकते हैं। जैसे कि इसमें एक ब्लूटूथ माइक्रोफोन आता है जो आप इसमें लगा सकते हैं, आपको तार का हुआ नहीं करा। जैसे मेरे camera में रोड वायरलेस गो टू है तो उसका एक तार जा रहा है, वो हॉट शू से मतलब समझिए सोनी का अपना है वो कर लेगा। फिर अगर आप थोड़ा प्रोफेशनल करना चाहते हैं या किसी ऐसा सिचुएशन में जहाँ आपको चार माइक्रोफोन संभालना है तो हॉट शू का इस्तेमाल करके आप एक एक्सेसरीज खरीद सकते हैं, उससे फोर इनपुट चैनल डाल सकते हैं, यानी जो वीडियो फाइल निकलेगा उसमें चार ऑडियो चैनल जा रहा होगा। ये काफ़ी केसेस में सीधे सीधे लोगों के लिए चुपचाप से पैसा लो हमको दे दो, ये आप कर सकते हैं। और इसका जो बैटरी है, चूँकि ये व्लॉगिंग के लिए छोटा करने का कोशिश है लेकिन बैटरी पे कटौती नहीं की है, तो बैटरी है जेड वन हंड्रेड, यानी कि जो बैटरी सोनी ऑलमोस्ट स्टैंडर्डाइज कर दिया कि सोनी महंगा camera मतलब जेड वन हंड्रेड, यानी कि अगर आप कोई और भी है, चाहे ए सेवन मार्क फोर आपके पास हो या एस थ्री हो या ऑलमोस्ट कई सारे camera पिछले पाँच साल से जो चल रहा है सब में यही बैटरी रहा है, यानी कि वो सारे बैटरी इसमें काम करेंगे, सबका चार्जर एक दूसरे के साथ इंटर कंपेटेबल है। इस मामले में सोनी बहुत अच्छा चल रहा है, ये जेनुअनली अच्छा है कि कचरा कम पैदा होता है और आप पूरा इकोसिस्टम में घुस सकते हैं और कोई टेंशन नहीं हो, अच्छा इसका ये बैटरी है, इसका वो बैटरी नहीं सर जी, ये बहुत अच्छी बात किया गया है। तो प्रो सिंक इनके पास काफ़ी अच्छा है। प्रो सिंक का मतलब होगा कि जो बोल रहे हैं इकोसिस्टम है, जैसे कि आप लोग शादी में देखते होंगे तो एक बंदा होता है ना हाई रेजोल्यूशन camera लेता है जो Photography फोकस करता है, एक होता है वीडियो camera लेता है जो वीडियो में फोकस करता है, एक होता है कि जो हिट एंड मिस करने रहता है, जैसे कहते हैं बिहाइंड द सीन्स पे फोकस करता है, आपका कैंडिड Photography पे फोकस करता है, वो अलग तरह का camera ले सकता है। तो वो सारे का बैटरी एक ही रहेगा, ये बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। और top quality on board microphone है, यानी कि मैंने माइक में काफ़ी खर्च किया है तब जाके आप लोगों को ऑडियो वीडियो ठीक से आ रहा है। बहुत लोग जो शुरू में खरीदना चाह रहे हैं उनके पास उतना पैसा नहीं होता कि भैया तीस चालीस हज़ार का हम सिर्फ माइक खरीदें, तो वहाँ पे ये जो ऑन बोर्ड है बाकी सारे से बहुत बेटर है। ये प्रोफेशनल लोग कभी हाथ नहीं लगाएंगे, लेकिन एक होता है ना कि प्रोफेशनल और स्टार्टर के बीच में एक जगह आता है जैसे इंथुजियास्ट कहते हैं। इंथुजियास्ट क्या कर रहे हैं, उनके पास उतना पैसा नहीं है कि ढंग से ले सकें, ना ही ए, मतलब एकदम सस्ते वाले से काम चलेगा, तो ये काफ़ी अच्छा प्रो क्वालिटी माइक्रोफोन इनको दे दिया गया है। तो काफ़ी चीज़ BOOSTED है, मतलब कोई ए सेवन एस थ्री को लीजिए उसको बूस्ट कर दीजिए, उसमें ए आई प्रोसेसर डालिए बूस्ट कर दीजिए, यूज़र इंटरफेस को एक्चुअली थोड़ा सा यूजफुल बना दीजिए। बैटरी बैटरी तो ये मतलब Full Frame वाले में सब में आता था, ये इतने कम दाम में दे रही है, ये बड़ी बात है। और ऑन बोर्ड माइक जो है ये मतलब बोल रहे हैं प्रोफेशनल को ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन जो एंथुजियास्ट होते हैं उनको ज़रूरत होती है कि भैया ऑन बोर्ड ऐसा दो कि अगर मैं भूल जाऊँ रोड वायरलेस गो टू या नहीं लगाना चाहता हूँ उसके बाद भी काम हो जाए, तो ये इस मामले में सक्सेसफुल होता है। और चाहे तो आप शॉटगन माइक जो सोनी का है जो हॉट शू में चलता है वो भी आप लगा सकते हैं। तो काफ़ी चीज़ बूस्ट किया गया कि थोड़ा आसान है, दाम कम है मतलब कंपेयर टू सोनी के रेंज के, लेकिन काफ़ी चीज़ बूस्ट कर दिया गया है। अब बात करते हैं इसमें AI में ना थोड़ा लोग बह गए, थोड़ा बह गए AI में। तो AI में सबसे पहले मेहनत किया गया है क्लियर जूम। अगर आप लोग सोनी का हैंडी कैम यूज़ करते हो उसमें हमेशा होता था ऑप्टिकल जूम होता था, उसके बाद वो सॉफ्टवेयर जूम करने लगता था, सीधे बेसिकली स्ट्रेच कर रहा है और कुछ कर नहीं रहा, मैजिकली वो समझिए जैसे AI होता है उस तरह का न्यूरल नेटवर्क जैसा लेके स्ट्रेच कर दे रहा है, वो करता है। तो बात है कि ये सोनी के बहुत सारे camera में था, हो सकता है आपके पास जो camera है उसमें है ये, लेकिन बात होता है बहुत सारा फंक्शन बंद हो जाता था जब भी आप ये स्ट्रेचिंग करते हैं, प्रोसेसर में उतना हॉर्स पावर नहीं होता था, तो करते क्या था कि आप ये करते थे वो आई ऑटो फोकस बंद कर देता था, ये बंद कर देता था, वो बंद, बहुत सारे फंक्शंस बंद हो जाते थे। अब इसमें तिकड़म यह है कि आप ये सारे फंक्शंस यूज़ कर सकते हैं क्लियर इमेज जूम रखने के बावजूद भी, यानी कि आपने क्लियर जूम किया है, आपका सारा ऑटो फोकस सब चलता रहेगा। दूसरा, इसमें जो ये ऑटो फोकस है वो कभी आपका साथ नहीं छोड़ने वाला। और जब इसमें ये देखें कि हम जब स्ट्रेच कर सकते हैं और ऑलमोस्ट फोर के जैसा ही आउटपुट है, क्योंकि समझिए ये सेंसर बहुत बड़ा नहीं है, सेंसर है सिर्फ ट्वेल्व मेगापिक्सल और आप थोड़ा सा ही क्रॉप कर सकते हैं, एट मेगापिक्सल पहुंच जाएंगे। एट मेगापिक्सल होता है फोर के, यानी वन टू वन अगर आप ट्रांसपोर्ट करते हैं तो पर पिक्सल अगर आप वन टू वन करेंगे तो आपको ऑलमोस्ट एट मेगापिक्सल चाहिए होता है। तो बोलेंगे ट्वेल्व से एट आ गए तो और कैसे छोटा करेंगे, वहाँ पर आप स्ट्रेचिंग कर रहे हैं, ये समझना बहुत ज़रूरी है। जो डायनेमिक एक्टिव बोल रहे हैं, यानी कि ये जो क्रॉप देख रहे हैं वो क्रॉप शुद्ध फोर के नहीं है, वो फोर के से छोटा है, उसे स्ट्रेच किया जा रहा है। क्या ऐसा करना पॉसिबल है कि फोर के शुद्ध निकले? हाँ, लेकिन इस कैमरे में नहीं होगा क्योंकि सेंसर छोटा है। वो करने के लिए कुछ कुछ camera कंपनी ये रिलीज़ करती थी, जैसे कि ड्रोन में काफ़ी बार किया जाता है कि सेंसर बहुत बढ़ा देते हैं, और जैसे मान लीजिए सेंसर हो सकता है आपका चौबीस मेगापिक्सल का और उसमें एट मेगापिक्सल का एरिया इन्होंने आइसोलेट कर दिया कि फोर के का वीडियो पूरा सेंसर करते रहे, यही होगा। लेकिन इसमें ये समझिए स्ट्रेचिंग आ रही है, मतलब क्वालिटी ठीक है। और आज के टाइम में हम लोग बोलते हैं फोर के उस जगह पे है जहाँ पे पॉइंट ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न है, यानी कि आधा से ज़्यादा लोग जब मोबाइल में ही कंज्यूम कर रहे हैं, फोर के उतना ज़रूरी नहीं है, टीवी में भी उतना ज़रूरी नहीं है। एच डी अच्छा हो बहुत लोग खुश रहेंगे, एच डी से ऊपर चलेगा क्योंकि ऑब्वियसली ये क्रॉप ज़रूर कर रहा है लेकिन फुल एच डी तक नहीं उतार रहा, उससे अभी भी बहुत ऊपर है, तो ठीक ठाक काम चल जाता है। तो वही समझिए थर्टी परसेंट क्रॉप कर देता है। और इसमें समझिए इसका फ़ायदा हो रहा है क्योंकि इतना क्रॉप कर रहा है, ये best in body image stabilization देता है। फिजिकल को सेंसर को इस्तेमाल करता है, लेंस में अगर है तो उसे इस्तेमाल करता है, लेकिन उसके बाद भी उतना नहीं हो पाता है। तो ये जब सेंसर में ही क्रॉप कर रहे हैं तो सबसे बेस्ट, मतलब कि वन ऑफ दी बेस्ट है। लेकिन ये समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये थर्टी परसेंट क्रॉप दे रहा है, अगर आप वाइड एंगल लेंस इस्तेमाल करना चाहते हैं ये आप नहीं कर सकते, कर, वैसे ही वाइड एंगल का फील खत्म हो जाएगा। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो ये हो गया। इन मतलब अगर आप ये ऐसे हैंडल लेते हैं तो आपको बहुत वाइड लेंस चाहिए होगा, यानी सिक्सटीन एम एम के आसपास का कोई लेंस लीजिए, उसमें ये डायनेमिक क्रॉप मारिए, तब जाके वो आप मतलब इतना दूरी से कि हाँ मैं यहाँ camera है, मैं यहाँ पे हूँ, बात कर पाएंगे। फिर auto depth of field compensation, ये पहला camera कंपनी है जो इस चीज़ को ऑटोमेट कर रहा है। उसमें हिसाब ये है कि अगर दो लोग हैं, ठीक है, तो जनरली camera एक पे फोकस करता है और आपका मान लीजिए एपर्चर आप शूट कर रहे हो एफ वन पॉइंट एट पे, तो सिर्फ एक ही फोकस रहेगा, दूसरा आउट ऑफ फोकस रहेगा। तो सोनी क्या कर रहा है, चूंकि इनका ऑटो फोकस एल्गोरिदम इतना एडवांस है कि वो डिटेक्ट कर सकता है, ब्लरी होने पर भी डिटेक्ट करना नहीं वहाँ कोई इंसान है, उसने जैसे ही डिटेक्ट किया, जैसे ये है डिटेक्ट कर लिया इंसान है, अब वो एपर्चर को चेंज करने लगा, टुक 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 करके चेंज करेगा, F six point F seven point one पर आया, तो बोलेंगे भैया उससे सीन ये नहीं हो जाएगा, डार्क हो जाएगा, डार्क हो जाएगा, तो वो I S O बढ़ाना शुरू कर देते हैं, यानी कि I S O start हुआ था वन ट्वेंटी फाइव से टक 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 I S O बढ़ाते बढ़ाते वो सिक्सटीन हंड्रेड तक ले आए। तो ये दो वाल्व को जो है आपका सोनी का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो इस camera में है वो कंट्रोल करता है कि एक बंदा है, एक फोकस है, एफ वन पॉइंट टू एकदम अल्ट्रा आपका समझिए शैलो डेप्थ ऑफ फील्ड चल रहा है, लेकिन किसी से आप बात कर रहे हैं, कोई आ रहा है और मान लीजिए उसका चेहरा आपके मतलब जो फोकस प्लेन है उससे आगे पीछे होने लग रहा है, तो ऐसा नहीं होगा कि एक फोकस में एक आउट ऑफ फोकस है, वो फोकस ये डेप्थ ऑफ फील्ड को चेंज कर देगा। ये काफ़ी, ये मैंने पहली बार देख रहा हूँ, ये मैं शुद्ध बोल रहा हूँ, ये क्रॉप वाला तो मैंने बहुत सारे में देखा है, लेकिन ये पहली बार देख रहा हूँ कि आपको अपने ऑटो फोकस पे इतना भरोसा है कि भैया एफ वन पॉइंट टू पे भी मैं पकड़ लूँगा कि कौन चीज़ आउट ऑफ फोकस है, वो इंसान है कि नहीं, क्या उस पर फोकस करना है कि नहीं।
बहुत अच्छा है। और इसमें आप देख सकते हैं कि <clears throat> ये अगर आप ऐसे फेस को सेलेक्ट करते हैं तो आप ऐसे जूम कर कर सकते हैं। अब camera मूव नहीं हो रहा है, ये बस आपको क्लिक करना है। पीछे जो है, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ खड़ा हूँ, यहाँ एक और बंदा है, आप ये जो डायनेमिक क्रॉप है इस पर आप टुक मार सकते हैं कि भैया इसके चेहरे पर फोकस करो, इसके चेहरे पर फोकस करो। ये सब करने के लिए लोगों को पैसा दिया जाता है टीवी चैनल्स में, ये सब इस, इसमें बाय डिफॉल्ट एआई कर सकता है। तो समझिए, बहुत सारे एड ऑन जो है दिए गए हैं जो लोगों का लाइफ आसान कर देगा। सिनेमैटिक मोड है, ये है, वो है, क्या वो सब काम आप हर camera में कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं, लेकिन बात होता है समय मेहनत करना पड़ता है। और हाँ, प्रोफेशनल वही चाहते हैं ताकि वो हर एक चीज़ को कंट्रोल कर सके। प्रोफेशनल को ये नहीं चाहिए। आ, ये लेकिन भले प्रोफेशनल बड़े इंटरेस्टेड होंगे भैया कि आप एपर्चर और आईएसओ कंट्रोल करते हो, लेकिन हाँ आईएसओ कंट्रोल करने में ये है कि आपका भले सीन का ब्राइटनेस नहीं चेंज हो रहा लेकिन नॉइज़ बदल जाएगा। आप मान लीजिए वन ट्वेंटी फाइव उसमें है, एकाएक सीन चेंज हो रहा है तो नॉइज़ थोड़ा सा ख़राब लग सकता है। तो बहुत सारा चीज़ है जो पहली बार इस तरह का camera हम देख रहे हैं। ये किसी और कंपनी के पास मैंने नहीं देखा है, खासतौर पे ये डेप्थ ऑफ फील्ड वाला, ये तो मैंने देखा है, डेप्थ ऑफ फील्ड वाला कहीं नहीं देखा है। तो अब बात करते हैं, इसका दाम जो है बहुत ज़्यादा है, तो ये ए सेवन मार्क फोर के बहुत नज़दीक आता है। तो हिसाब ये है कि क्या ये ख़रीदना चाहिए? बात है ये मैं एकदम वार्निंग दे रहा हूँ, क्लियर कट वार्निंग दे रहा हूँ, इसका थर्मल कैपेसिटी बहुत ख़राब है, ये मैग्नीशियम बॉडी नहीं रखा है तो ये हीट डंप नहीं कर, और इसमें हीट सिंक है ही नहीं, यानी कि इसी कारण से इसका दाम कम है इतना। प्लास्टिक की बॉडी है, हीट सिंक पे पैसा बचाया गया है, तो ये इंडिया के लिए सूटेबल नहीं साबित होने वाला, क्योंकि इंडिया गर्म है। भोपाल आप देख सकते हैं 46 चला जाता है, अहमदाबाद 46 चला जाता है, हैदराबाद 39 चला जाता है, लखनऊ 48 पहुंच जाते हैं, दिल्ली तो 48 पे चल जाते हैं, पटना 45 पर रहता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। ये camera को लेने से पहले ये ज़रूर समझिए कि आप इंडोर अगर काम कर रहे हैं और रात को काम कर रहे हैं तो भी आपको थोड़ा सतर्क रहना पड़ेगा। ये camera का थर्मल परफॉर्मेंस नहीं है इंडिया के लायक, मैं एकदम क्लियर कर देना चाह रहा हूँ। और ये आप बाकी सारे रिव्यूज़ को भी देख लें, उन सबको दिक्कत हो रहा है कि भैया मैं 22 डिग्री सेल्सियस पे कर रहा हूँ, इंडिया में आपको 22 डिग्री सेल्सियस कहाँ मिलेगा? रात को, रात के शाम का भी टेम्परेचर उतना ठंडा नहीं होता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए ये camera में कूदने से पहले मैं ज़रूर कहूँगा सावधानी बरतें। और चूँकि इसमें हीट सिंक नहीं है, आप पंखा लगा के उतना अच्छे से कूल नहीं कर पाएंगे क्योंकि प्लास्टिक बॉडी है, मैग्नीशियम नहीं है कि चैसी से हीट निकल जाए। तो ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है। सबसे बड़ा समस्या, मतलब camera one of the best हो सकता है, लेकिन अगर आप एसी रूम के अंदर नहीं काम कर रहे हैं तो उतना अच्छा नहीं होगा। और एसी रूम के होने के बावजूद भी बाकी सारा camera कंटिन्यूस चलता है, ये बोलता है भैया फोर्टी फिफ्टी मिनट्स ही हम चल पाएंगे। काफ़ी लोगों का काम हो जाएगा उतने में, बहुत लोगों का। और व्लॉगर्स तो जनरली कुछ मिनट्स का ही क्लिप लेते हैं तो वो कर लेंगे, लेकिन वो व्लॉगर्स अगर इंडिया में है, गर्मी में है और इस तरह की जगह पे निकले हैं बाहर, चांसेस है कि camera बहुत पहले ही जवाब दे देगा। तो ये बात के मामले में मैं आपको एकदम सतर्क कर देना चाह रहा हूँ। इसको लेने से पहले अगर हो सकता है तो आप टेस्टिंग करें, या मतलब देख लें कि आप जिस जगह पर रहते हैं क्या वहाँ ठंडा है कि नहीं, क्योंकि इसका सबसे बड़ा बात है। दूसरी बात, इस पर मेरा थोड़ा भरोसा डाउट हो गया कि अगर ये exact same sensor, exact same processor, obviously इसके लिए नया प्रोसेसर नहीं बना रहे हैं, सारा चीज़ कंट्रोल सी कंट्रोल we है, तो वन ट्वेंटी एफ पी एस में डिले क्यों डाला गया? वो बहुत ऑड बात है कि डिले हम कर रहे हैं इसको, इसे हम बाद में रिस्क ये सब उटपटांग चीज़ हम इसमें देखे हैं, आपका पैनासोनिक में देखे हैं या इधर उधर देखें, कभी भी सोनी में नहीं देखा है कि भैया हम एक काम करते हैं ना, ये फंक्शन बाद में रिलीज़ करते हैं। लाइक सर बॉडी आप आज सेल कर रहे हो, बाद में रिलीज़ करते हैं, इसका क्या मतलब है?
बाद में रिलीज़ करते हैं, इसका लॉजिक क्या है, मेरे को लॉजिक बताओ, मुझे एक बहुत बहुत ख़राब लग रहा है। और मोस्ट लाइकली चांसेस है कि 120 एफ पी एस अगर ये रिलीज़ कर देते, सब सबको ओवर हीटिंग पे ही फोकस करते हैं, क्योंकि ये अगर 60 एफ पी एस पे ओवर हीट हो रहा है, 120 पे तो तुरंत ओवर हीट हो जाएगा। और इंडिया में तो मैं एकदम क्लियर कर देना चाह रहा हूँ, camera बुरा नहीं है, लेकिन इंडिया अगर वो लोग ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर डिग्री सेल्सियस में बोल रहे हैं कि भैया ये ओवर हीट होता है, इंडिया में आते ही वो बोलेगा भैया हमसे ना होवे। तो मैं एकदम सतर्क कर देना चाह रहा हूँ आप लोग, आप इंडोर में हो, आप ऐसे जगह पे हो या कश्मीर में हो ठंडा रहता है, कीजिए, लेकिन अगर ऐसे जगह पे जहाँ धूप में रहते हैं सतर्क हो जाए। दूसरी बात, ये बहुत ज़्यादा नज़दीक है ए सेवन मार्क फोर के दाम में, मतलब इसका लोएस्ट एस्टिमेट और हाईएस्ट एस्टिमेट देखूँ तो 85 टू 90% पैसा आप दे ही दे रहे हो ए सेवन मार्क फोर का। तो बारह मार्क फोर ले लेते तो क्या उसमें इतना के एडवांस फंक्शन नहीं है, एकदम क्लियर कर देना, उसमें ए आई फोकस चिप नहीं है और वो जो डेप्थ ऑफ फील्ड एडजस्टमेंट करता है वो नहीं है, बाकी सब चीज़ नहीं है। तो उसमें आपको क्या मिलता है, उसमें सबसे पहला मिलता है ई वी एफ मिलता है, यानी इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर। तो मतलब इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर क्यों चाहिए? बात है सारे camera, चाहे आप कैनन लीजिए, नाइकॉन लीजिए, सोनी लीजिए, सब कचरा देते हैं, शुद्ध कचरा। इसका जो मॉनिटर है शुद्ध कचरा होता है। आपका मोबाइल फ़ोन जो पिछले पाँच साल पहले से बना है वो उसमें ज़्यादा बेटर डिस्प्ले, यानी कि बीच दिन में आपको इसमें दिखना मुश्किल होगा। उस टाइम आप ई वी एफ के लिए बोलेगा भैया आँख में लगाओ देख लो क्या हो रहा है। और ये इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर का सबसे बड़ा फायदा होता है कि आप वीडियो भी देख सकते हैं, और मिररलेस होने का फ़ायदा कि सारा फंक्शन भी चलता है। तो ये आपको बीच दोपहरिया में अगर कुछ काम कर रहे हैं आपको बहुत फ़ायदा होगा। और दूसरी बात, टेलीफोटो लेंस कर रहे हैं तो ये आँख में लगा के आपको एक एक्स्ट्रा वांटेज पॉइंट मिलता है कि आप थोड़ा कंट्रोल कर सकें, मतलब थोड़ा स्टेबलाइजेशन बेहतर हो सके, तो वो काफ़ी फ़ायदा होने वाला है लोगों को। वो आपको मिलता है इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर। दूसरा डुअल कार्ड स्लॉट, किसी भी सीरियस जॉब में बिना डुअल कार्ड स्लॉट के आप घुसे तो आप आग के साथ खेल रहे हैं। 99% चांसेस है कि आप जलेंगे नहीं, लेकिन जिस दिन जलेंगे उस दिन आपकी बारात निकाल दी जाएगी। कहीं पे भी कोई भी सीरियस काम जिसमें रीटेक नहीं किया जा सकता, उसमें आपको समझना बेहद ज़रूरी है कि डुअल कार्ड स्लॉट लेके ही घुसना होता है और दोनों में रिडंडेंट रिकॉर्डिंग करनी होती है। ये ज़रूर, ये प्रोफेशनल चीज़ है। अब बोलेंगे नहीं मैंने बहुत सारी शादी शूट किया सिंगल कार्ड से, अरे बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, मैं भी किया हूँ, मैं गरीब हूँ, मैंने अभी जैसे आई I T Kanpur में गया था तो शूट्स किए थे, तो वो सारे सिंगल कार्ड स्लॉट शूट थे, लेकिन वो मैं करना नहीं चाहता हूँ। अगर मैं अफोर्ड कर सकता हूँ करूँ। और रहा बात, वहाँ पे मुझे कोई ये पेनल्टी नहीं है कि अगर मैंने मिस कर दिया तो कोई दिक्कत होगा। आप शादी मिस कर दो किसी का कि आपका कार्ड फेल हो गया, जो कि होता है लोगों के साथ, तब भी सारे प्रोफेशनल camera बॉडीज में डुअल कार्ड स्लॉट होता है, आपकी बैंड बजा दी जाएगी। फिर 33 मेगापिक्सल है, यानी कि ये फोटोज़ उतने अच्छे नहीं दे पाएगा, आ, मतलब आपका ये व्लॉगिंग camera, ये आपको अच्छा क्वालिटी का फोटो विथ अच्छा क्वालिटी ऑफ वीडियो दे देगा। और full size H D M I output है, यानी कि एच डी एम आई का अगर आप यूज़ करना चाहते हैं, जैसे कि आप चाहते हो कि प्रो रेज में वीडियो कैप्चर करना चाहते हैं ताकि एडिटिंग अच्छी हो, कलर ग्रेडिंग अच्छी हो, आसान हो, पाइपलाइन स्मूथ हो, इसमें आप कर पाओगे। उसमें माइक्रो एच डी एम आई तार इतना बार आपको खरीदना पड़ेगा कि बात ही क्या करें। और रहा बात कि सिर्फ आपको ये camera में जो अच्छे में मिल रहा है वो है कि फोर के सिक्सटी एफ पी एस मिल रहा है, वो शुद्ध बात है। और वेब कैम में उन्होंने अपग्रेड कर दिया सोनी ने कि finally web cam four K thirty F P S video output दे सकता है। ये इसको लेते हैं तो ये four K fifteen F P S output दे सकता है या थाउजेंड एटी पी आपका मतलब, लेकिन समझिए वेबकैम के लिए काफ़ी है। और अगर आपको चाहिए एकदम अल्ट्रा प्रो लेवल स्ट्रीम तो H D M I capture card आप खरीद सकते हो, वो भी आठ दस हज़ार का ही आता है, बहुत ज़्यादा बात, महंगा बात नहीं है। तो वही समझो, क्लियर कर देना चाह रहा हूँ कि ये camera के बारे में काफ़ी लोग हाइप कर रहे हैं, एक का दुक्का चीज़ को छोड़ के ये सिर्फ सॉफ्टवेयर एड ऑन है। यानी कि जैसे कि इसका स्टेबलाइजेशन बहुत अच्छा है, लेकिन आपका लेंस तो यूजलेस हो जा रहा है ना। आप मान लीजिए फिफ्टी मिलीमीटर का लेंस ले रहे हैं, वो सेवेंटी मिलीमीटर जैसा बिहेव करेगा, प्रैक्टिकल नहीं रहता है। तो इसमें आप क्या कर सकते हो, इसमें आप गिम्बल लाइए। जैसे आप अगल बगल देखिए सब लोग गिम्बल लेके क्यों चलते हैं, कोई बात वही है, लेंस आप एक ही बार खरीद सकते हो, स्टेबलाइजेशन जब आप बाहर से डाल सकते हो तो क्रॉप करने का कोई सेंस नहीं बनता। और दूसरी बात, क्रॉप क्लियर जूम है, यानी कि अगर आप बड़े टीवी में देखेंगे आपको पता चलेगा उस तरह का शार्पनेस नहीं, मतलब ख़राब नहीं है, एक मैं क्लियर कर दे रहा हूँ, ख़राब नहीं है, लेकिन चकाचक के जगह पे आप चकाचक नहीं ले रहे हो, क्यों? तो वही समझिए गिम्बल पे खर्च करना ज़्यादा फायदेमंद होता है, और वो हर camera हर लेंस के साथ काम करता है। तो लोग वही समझिए कि प्रैक्टिकल उतना नहीं है। इसका दाम अगर आधा होता, मान लीजिए कि ये 85 टू 90% जो मैं बोल रहा हूँ उसकी जगह पे दाम इसका आधा होता तो बोलता चुपचाप से ले लो, उतने कम दाम में। अब आप पहुँच ही गए इसके ए सेवन मार्क फोर के दाम पे, और चूंकि ए सेवन मार्क फोर काफ़ी पुराना हो चुका है, चांसेस है आपको मार्केट में कम दाम में ब्रांड न्यू मिल भी जाए तो फिर उतना सेंस नहीं बनता, क्योंकि ये प्रो, प्रो लेवल का काफ़ी सारा फंक्शन देता है, डुअल कार्ड वाला देता है, बल्ले बल्ले ई वी एफ देता है जो आपको दिन में काफ़ी काम आने वाला है। ये ज़्यादा बेटर थर्मल परफॉर्मेंस देगा। बाय द वे ऑलमोस्ट हर चीज़ बोल जाता है 48 डिग्री सेल्सियस पे, लेकिन ये ज़्यादा देर टिकेगा उसके बाद बोलेगा, और ठंडा भी आसानी से हो जाएगा। तो इसलिए मैं क्लियर कर देना चाह रहा हूँ कि इंडिया के लिए सतर्क हो जाएं, सारा फंक्शन धरा का धरा रह जाएगा अगर आप बाहर निकले और ये सीधे ओवरहीट हो गया। तो मैं एकदम क्लियर कर देना चाह रहा हूँ, आपको ये लेना है तो अपने बारे में अच्छे से समझ लीजिए कि क्या आप उस जगह पे हैं जहाँ पे आपको ओवर हीटिंग की इशू नहीं होने वाली है, तभी लें। ये सब कोई, ये सब कोई अगर 24 डिग्री सेल्सियस पर हो रहे हैं तो मैं क्लियर कर देना चाह रहा हूँ, इंडिया में 48 में तो बोल ही जाएंगे। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन सोनी का जो नया रिलीज़ किया है, जिसके पीछे काफ़ी हाइप चल रहा है। उम्मीद करता हूँ आपको कुछ अच्छा लगा, कुछ सीखने को मिला, कुछ समझ में आया हो। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।